नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका RKCLASSESS में। दोस्तों आज हम लोग मध्यकालीन भारत जो कि हम लोगों ने पढ़ रखा है उसमें हम लोग टेस्ट लगाएंगे, जिसमें लगभग 100 क्वेश्चन हम लोग करेंगे। ये हमारा पहला टेस्ट है और आप लगातार बने रहें। कुल 10,000 तक क्वेश्चन तक हम लोग टेस्ट लगाएंगे। ठीक है, सारे क्वेश्चन स्टैंडर्ड हैं, सभी एग्जाम में पूछे गए हैं। ठीक है दोस्तों, तो चलिए शुरू करते हैं। और शुरू करने से पहले यदि आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, पास वाले बेल आइकन को दबाएं। आप एक कॉपी एक पेन लेके बैठ जाएं, क्वेश्चन को देखें और अपना आप पहले आंसर लगाएं। ठीक है, देखिए कि आपको 100 क्वेश्चन में कितना आपने सही किया है। और मेरे हिसाब से अगर आपने हमारी वीडियो को देखा होगा तो निश्चित ही 100 क्वेश्चन में आप 85 क्वेश्चन तो एकदम सही कर ले जाएंगे। और यदि आपने उसे नहीं देखा है तो उसे पहले आप देखें, उसके बाद टेस्ट लगाएं। शानदार नोट्स है, हैंड रिटन नोट्स है, आप भी उसे लिख लें। तो चलिए शुरू करते हैं हमारा आज का टेस्ट। देखिए दोस्तों, हमारा पहला क्वेश्चन है, लाख बख्श की उपाधि किस शासक को दी गई थी? इल्तुतमिश, बलबन, रजिया या कुतुबुद्दीन ऐबक। ठीक है, तो आपको पता है लाख बख्श की उपाधि जो है कुतुबुद्दीन ऐबक को दी गई थी। हमारा अगला क्वेश्चन है, कुतुब मीनार किस प्रसिद्ध शासक ने पूरा किया था? कुतुबुद्दीन ऐबक, इल्तुतमिश, फिरोज शाह तुगलक, अलाउद्दीन खिलजी। तो देखिए, कुतुब मीनार को शुरू तो कुतुबुद्दीन ऐबक ने किया था, लेकिन इसे पूरा जो है इल्तुतमिश ने किया था। फिरोज शाह तुगलक ने इसकी चौथी और पांचवी मंजिल के निर्माण में योगदान दिया था। हमारा अगला क्वेश्चन है, उत्तर भारत की प्रथम मुस्लिम महिला शासिका कौन थी? रजिया सुल्तान, मुमताज, नूरजहां, इनमें से कोई भी नहीं। तो आपको पता है इल्तुतमिश की बेटी रजिया सुल्तान उत्तर भारत की प्रथम मुस्लिम शासिका थी। अगला सवाल है, निम्नलिखित में वह दिल्ली का वह सुल्तान कौन था जिसकी मृत्यु जो है पोलो खेलते वक्त हो गई थी? कुतुबुद्दीन ऐबक, अलाउद्दीन खिलजी, फिरोज शाह तुगलक या गयासुद्दीन तुगलक। तो आपको पता होना चाहिए, हम लोगों ने पढ़ रखा है कि 1210 में पोलो खेलते वक्त कुतुबुद्दीन ऐबक की मृत्यु हो गई थी। अगला है, रजिया सुल्तान किसकी बेटी थी? अल्तमस की, नासिरुद्दीन की, कुतुबुद्दीन ऐबक की या बलबन की? निश्चित ही आपको ये पता होगा रजिया सुल्तान जो है ये अल्तमस या इल्तुतमिश की बेटी थी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, मोहम्मद गौरी विजित प्रदेशों की देखभाल के लिए निम्नलिखित में से किसे विश्वसनीय जनरल को छोड़कर गया था? नासिरुद्दीन, अल्तमश, कुतुबुद्दीन ऐबक या मलिक काफूर। तो आपको बिल्कुल पता है कि नासिरुद्दीन जो है, माफ करें, मोहम्मद गौरी जो है विजित प्रदेशों की देखभाल के लिए कुतुबुद्दीन ऐबक को छोड़ गया था, जो कि उसका गुलाम था।
दिल्ली सल्तनत का राज्यकाल कब समाप्त हुआ? चौदह सौ अंठानवे ईस्वी में, पंद्रह सौ पैंसठ में, सोलह सौ में या पंद्रह सौ छब्बीस ईस्वी में? तो देखिए चौदह सौ अंठानवे में तो वास्को डी गामा जो है भारत आया था, पंद्रह सौ छब्बीस इसका आंसर है पानीपत का लड़ाई। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं हमारा क्या है नेक्स्ट क्वेश्चन। उम्मीद है आप लोग इसे बना रहे होंगे साथ में। देखिए दिल्ली के सुल्तान का पद संभालने से पहले बलबन किस सुल्तान का प्रधानमंत्री था? नासिरुद्दीन, कुतुबुद्दीन ऐबक, बहराम शाह या आराम शाह? इसका आंसर लगाएं। देखिए इसका आंसर होगा नासिरुद्दीन। ये एक ऐसा सुल्तान था जो कि टोपी सीकर अपना जीवन निर्वाह करता था और नासिरुद्दीन ने बलबन को उलूग खां की उपाधि दी थी। क्वेश्चन नंबर नौ कहता है कि चंगेज खान ने जलालुद्दीन का पीछा करते हुए किसके शासनकाल में भारत की सीमाओं पर आक्रमण किया? कुतुबुद्दीन ऐबक के, इल्तुतमिश के, बलबन के या नासिरुद्दीन खुसरो के? निश्चित ही आपको पता होगा अगर आपने लेक्चर को अच्छे से पढ़ा है तो ये इसका आंसर होगा इल्तुतमिश। अगला है निम्नलिखित में से किसको शक्तिशाली सैन्य बल के एक समूह चिहलगानी या चालीसा दल के विनाश का श्रेय जाता है? तो ऑप्शन है बलबन, कुतुबुद्दीन ऐबक, इल्तुतमिश या रजिया सुल्तान। तो देखिए चिहलगानी का विनाश किया था बलबन ने और इसका निर्माण किया था इल्तुतमिश ने। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है मदुरई तक सफलतापूर्वक बढ़ने वाला दिल्ली का जनरल कौन था? तो ध्यान रखें दक्षिण भारत तक जो है सफलतापूर्वक बढ़ने वाला जनरल इनमें से कौन है? देखिए खिजर खान, मोहम्मद गौरी, मोहम्मद बिन तुगलक या मलिक काफूर। तो ये जो है मलिक काफूर जनरल था। नेक्स्ट है दिल्ली के खिलजी सुल्तान कौन थे? मंगोल थे, अफगान थे, एक जाट कबीला या फिर तुर्क? बिल्कुल ये तुर्क थे। अगला सवाल है किसके शासनकाल में सबसे अधिक मंगोल आक्रमण हुए थे? बलबन के काल में, अलाउद्दीन खिलजी के काल में, मोहम्मद बिन तुगलक के काल में या फिरोज तुगलक के काल में? तो ध्यान रखें सबसे ज्यादा मंगोल आक्रमण हुआ है अलाउद्दीन खिलजी के काल में। और यदि सबसे पूछ ले पूछे कि सबसे ज्यादा विद्रोह किसके काल में हुआ है तो मोहम्मद बिन तुगलक के काल में। इसके काल में कुल चौंतीस विद्रोह हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन है स्वयं को दूसरा सिकंदर ए सानी कहने वाला सुल्तान कौन था? बलबन, अलाउद्दीन खिलजी, मोहम्मद बिन तुगलक या सिकंदर लोदी? तो ध्यान रखें दूसरा सिकंदर या सिकंदर ए सानी की उपाधि धारण की थी अलाउद्दीन खिलजी ने। क्यों? देखिए इसके पीछे एक स्टोरी है कि इसका सेनापति जो है जब मलिक काफूर जो है समुद्री तट पर इस जगह पर पहुंचा तो उसके आगे जो है उसे सिर्फ समुद्र ही समुद्र नजर आया। तो उसे लगा कि दुनिया जो है इसके बाहर नहीं है। तो उसने जो है इसकी जानकारी अलाउद्दीन खिलजी को दी और इसी बात से खुश होकर कि उसने पूरी दुनिया को जीत लिया है, उसने स्वयं को सिकंदर सानी की उपाधि धारण की। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं अपना क्या है, क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन। सुल्तान वंश की विशालतम अस्थायी सेना जिसका भुगतान सीधा राज्य द्वारा किया जाता था, ये किसने बनाया था? इल्तुतमिश ने, अलाउद्दीन खिलजी ने, मोहम्मद बिन तुगलक ने या सिकंदर लोदी ने? तो ध्यान रखें, सबसे विशालतम जो अस्थायी सेना थी अलाउद्दीन खिलजी ने बनाया था। इसी ने जो है चेहरा लिखने की प्रथा शुरू की, घोड़े को दाग देना शुरू किया। ठीक है, अगला देखिए, मोहम्मद बिन तुगलक किसमें निपुण था? कला में, सुलेखन में, संगीत में या दर्शन में? तो ध्यान रखें, मोहम्मद बिन तुगलक जो है ये फिलोसफी में निपुण था, काफ़ी पढ़ा लिखा था। नेक्स्ट है, इब्न बतूता किसके काल में भारत आया था? इल्तुतमिश के, अलाउद्दीन खिलजी के, मोहम्मद बिन तुगलक के या फिर बलबन के? तो आपको पता होना चाहिए, हम लोगों ने पढ़ रखा है, मोहम्मद बिन तुगलक के काल में इब्न बतूता भारत आया था और इसने जो है मोहम्मद बिन तुगलक ने इब्न बतूता को जो है दिल्ली का काजी भी नियुक्त किया था। अगला सवाल है, दिल्ली के किस सुल्तान ने एक रोजगार विभाग, एक दान विभाग और एक परोपकारी चिकित्सा की स्थापना की थी? फिरोज शाह तुगलक, अलाउद्दीन खिलजी, मोहम्मद बिन तुगलक या फिर बलबन? तो ध्यान रखें, फिरोज तुगलक जो था, फिरोज शाह तुगलक, इसने जो है एक रोजगार विभाग की स्थापना की, एक दान विभाग और एक परोपकारी चिकित्सालय जिसे दार उल सफा कहा जाता है, इसकी स्थापना की थी। क्वेश्चन नंबर उन्नीस है, दिल्ली के निम्नलिखित सुल्तानों में से किसने जो है इतिहास, किसे इतिहासकारों ने विरोधों का मिश्रण बताया है? क्या वो बलबन है, अलाउद्दीन खिलजी है, मोहम्मद बिन तुगलक है या इब्राहिम लोदी है? तो आपको ध्यान रखना है, विरोधों का मिश्रण बताया गया है मोहम्मद बिन तुगलक को, और इसकी मृत्यु पर ही कहा गया था कि अंततः जो है लोगों को उससे मुक्ति मिली और उससे लोगों को। इसका सबसे बड़ा रीजन था कि ये जितने भी योजनाएं करता था वह जो है कहीं ना कहीं फेल हो जाती थी, जो कि हम लोगों ने विस्तार से पढ़ रखा है। कराची अभियान, खुरासिल अभियान, दोआब क्षेत्र में कर में वृद्धि, राज्य राजधानी का स्थानांतरण, नए सिक्कों का चलवाना, ये सारे अभियान इसके फेल कर गए थे। हमारा अगला क्वेश्चन है, तेरह सौ उनतीस से और तेरह सौ तीस के बीच तांबे के सिक्के के रूप में प्रमाण स्वरूप मुद्रा किसने प्रचलित की थी? तो ध्यान रखना है, क्या वह अलाउद्दीन खिलजी था, गयासुद्दीन तुगलक था, मोहम्मद बिन तुगलक या फिरोज तुगलक? तो देखिए, <clears throat> प्रमाण स्वरूप मुद्रा जो है तांबे का सिक्का चलवाया था मोहम्मद बिन तुगलक ने, और इसके काल में ऐसा कहा गया कि हर घर में एक टकसाल हो गया, क्योंकि लोगों ने इसने जो सिक्के चलवाए थे लोगों ने उसे खुद से ही ढालना शुरू कर दिया था। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला सवाल क्या है, किस वंश के सुल्तानों ने सबसे अधिक समय तक शासन किया? खिलजी वंश, दास वंश, तुगलक वंश या लोधी वंश? तो आपको पता होगा कि सबसे अधिक समय तक शासन किया था तुगलक वंश के शासकों ने। अगर सबसे कम पूछ लिया जाए तो ये था खिलजी वंश, ध्यान रखें। चलिए दोस्तों आगे बढ़ते हैं। अपना अगला क्वेश्चन है, किस कारण से मोहम्मद बिन तुगलक जो है असफल व्यक्ति था? वह एक विक्षिप्त था, व्यवहारिक राजनेता नहीं था, उसने राजधानी दूसरे शहर को बनाया, उसने चीन के साथ युद्ध किया। तो देखिए इसमें इसका सटीक आंसर क्या हो सकता है, हम लोग लगा सकते हैं कि वह व्यवहारिक राजनेता नहीं था। इसका सबसे बड़ा रीज़न ये है कि वह काफ़ी पढ़ा लिखा था और जो है उसकी सोच जो है जनता से मेल नहीं खाती थी और वह अपने आप को बदलना नहीं चाहता था। हमारा अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस शासक ने सिंचाई तथा लोक निर्माण कार्य पर पर्याप्त ध्यान दिया था? क्या वो मोहम्मद बिन तुगलक था, ठीक है, क्या वो अलाउद्दीन खिलजी था, फिरोज तुगलक था या गयासुद्दीन तुगलक था? तो आपको ध्यान में रखना है कि लोक निर्माण कार्य पर पर्याप्त ध्यान देने वाला शासक जो था ये था आपका फिरोज तुगलक, ध्यान रखें। चलिए अगला क्वेश्चन क्या है कि लोधी वंश की स्थापना किसने की थी? इब्राहिम लोधी, सिकंदर लोधी, बहलोल लोधी या खिज्र खां? तो आपको पता होना चाहिए कि लोधी वंश की स्थापना जो है बहलोल लोधी ने की थी, यह जो है अफगान था। नेक्स्ट है, लोधी वंश का अंतिम शासक कौन था? बहलोल लोधी, इब्राहिम लोधी, दौलत खां लोधी या सिकंदर लोधी? तो ये आपको निश्चित ही पता होगा कि जिसे पानीपत के युद्ध में हराया गया था वह अपना था इब्राहिम लोधी। अगला है, आगरा नगर की स्थापना किसके द्वारा की गई थी? फिरोज तुगलक, मोहम्मद बिन तुगलक, अलाउद्दीन खिलजी या सिकंदर लोधी? तो ध्यान रखें आगरा शहर की स्थापना सिकंदर लोधी ने की थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कुतुब मीनार को जैसा हम आज देखते हैं अंततः उसका पुनर्निर्माण किसने करवाया था? बलबन ने, अलाउद्दीन खिलजी ने, सिकंदर लोधी ने या फिरोज तुगलक ने? तो ध्यान रखें सबसे लास्ट में उसका निर्माण कराया था फिरोज, माफ करें, सिकंदर लोधी ने।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, बहमनी राज की स्थापना किसने की थी? अहमद शाह प्रथम, अलाउद्दीन हसन, महमूद गवान या फिरोज शाह बहमनी? तो ध्यान रखें, अलाउद्दीन हसन ने बहमनी साम्राज्य की स्थापना की थी। अगला है, निम्नलिखित बहमनी शासकों में से बीजापुर में प्रसिद्ध गोल गुंबज का निर्माण किसने कराया था? मोहम्मद आदिल शाह, मोहम्मद गवान, यूसुफ आदिल शाह या इस्माइल आदिल शाह? तो ध्यान रखें, मोहम्मद आदिल शाह ने गोल गुंबज का निर्माण कराया था बीजापुर में। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन देखिए क्या कहता है कि गोल गुंबज कहाँ पर है? कोणार्क में, पुरी में, हैदराबाद में या बीजापुर में? तो अभी हम लोगों ने देखा बीजापुर में। नेक्स्ट है, बहमनी राजाओं की राजधानी कहाँ थी? क्या गुलबर्गा थी, बीजापुर, बेलगाम या रायचूर? तो ध्यान रखें, बहमनी राजाओं की राजधानी गुलबर्गा थी। अगला है, निम्नलिखित में वह स्थान कौन सा है जहां विश्व का सबसे बड़ा गोल गुंबद है? दमिश्क, काहिरा, इस्तांबुल या फिर बीजापुर? तो सबसे बड़ा गोल गुंबद है बीजापुर में, जो कि यूसुफ आदिल शाह ने बनवाया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रसिद्ध मुस्लिम शासिका चांद बीबी निम्नलिखित में से किस राज्य से संबंधित थी? बीजापुर से, अहमदनगर से, गोलकुंडा से या फिर बरार से? तो आपको ध्यान रखना है, <clears throat> चांद बीबी जो थी ये बीजापुर से संबंधित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हम्पी, तिरुवन्नमलई, चिदम्बरम, श्रीरंगम, तिरुपति आदि में मंदिरों के सामने की ओर बने हुए जो हैं रायगोपुरम का निर्माता कौन था? विद्यारण्य था, कृष्णदेव राय, हरिहर या राजराज? तो रायगोपुरम का निर्माता जो है ये कृष्णदेव राय था, ध्यान रखें। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विजयनगर को शासकों में सबसे महान शासक किसे माना जाता है? विजयनगर के जितने भी शासक हुए, कृष्णदेव राय को, सदाशिव राय को, वीर नरसिंह को या राम राय को? तो निश्चित ही आपको पता होगा कृष्णदेव राय जो है विजयनगर का महान सम्राट माना जाता है। विजयनगर के मध्यकालीन नगरों को आजकल क्या कहते हैं? चंद्रगिरी कहते हैं, हेलू बिंदु कहते हैं, हम्पी या फिर कोडाविडू। तो ध्यान रखें आप, विजयनगर का जो साम्राज्य है आज हम्पी में उसके अवशेष मौजूद हैं। अगला प्रश्न है, विजयनगर के शासकों ने जो है प्रोत्साहित किया था हिंदी, मराठी, संस्कृत को, मलयालम, तमिल, संस्कृत को, तेलुगु, तमिल, संस्कृत को या तेलुगु, उर्दू और संस्कृत को। ऑप्शन को ध्यान से देखें तो आप जब ऑप्शन ध्यान से देखिएगा तो आपको लगेगा कि विजयनगर के सम्राटों ने तमिल, तेलुगु और संस्कृत को प्रोत्साहित किया था।
अगला देखिए क्वेश्चन नंबर अड़तीस कई दफा पूछा जा चुका है, कहता है कि कृष्णदेव राय किसके समकालीन थे? शेरशाह के, हुमायूं के, बाबर के या अकबर के? तो ध्यान रखना है कृष्णदेव राय जो हैं ये बाबर के समकालीन थे और बाबर ने अपनी आत्मकथा में इनके बारे में ये कहा है कि ये भारत के महान शासकों में से एक हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन देखिए क्या है। विजयनगर के गौरव के भवनावशेष और इसकी वास्तुशैली के ऐतिहासिक महत्व का स्थान अब कहाँ देखा जा सकता है? बेलूर में, श्रीरंगपट्टनम में, हम्पी में, तंजौर में। हम भी हम लोगों ने देखा कि विजयनगर के अवशेष हम्पी में दिखाई पड़ते हैं। अगला क्वेश्चन है, विजयनगर का प्रथम शासक कौन था जिसने पुर्तगालियों के साथ संधि की थी? क्या वो हरिहर था या बुक्का, देवराय द्वितीय या कृष्ण देवराय? तो ध्यान रखें विजयनगर के शासक कृष्ण देवराय ने पुर्तगालियों के साथ संधि की थी। क्वेश्चन नंबर 41, विजयनगर निम्नलिखित में किस नदी के किनारे स्थित है? क्या वो नदी कावेरी है या फिर वो कृष्णा है या फिर वो बानगंगा है या तुंगभद्रा है? तो ध्यान रखना है विजयनगर जो है ये तुंगभद्रा नदी के किनारे स्थित है। हमारा अगला सवाल है, विजयनगर के महान साम्राज्य के अवशेष कहाँ पाए जा सकते हैं? पुनः देखिए वैसा ही सवाल आपसे पूछ लिया गया है, बीजापुर में, गोलकुंडा में, हम्पी में या बड़ौदा में? बिल्कुल इसका आंसर हम्पी ही होगा। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में कौन सी बात भक्ति आंदोलन और सूफी आंदोलनों में साझा नहीं है? तो ऑप्शन देखिए क्या है, ईश्वर के प्रति निजी प्रेम, मूर्ति पूजा, रहस्यवाद, तीर्थ स्थानों की यात्रा। तो देखिए ये इसमें जो है आपकी मूर्ति पूजा जो है ये भक्ति आंदोलन और सूफी आंदोलन में साझा नहीं है, बाकी हर चीज कॉमन है। अगला है देखिए चौवालीसवां नंबर कहता है कि संत कबीर का जन्म जो है ये कहाँ हुआ था? तो आपको ध्यान रखना है क्या वो दिल्ली है, मथुरा है, वाराणसी या हैदराबाद? तो कबीर का जन्म जो है ये वाराणसी में हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए क्या कहता है, निम्नलिखित दार्शनिक और उनके दर्शन समूह से गलत जोड़ा है जो आपको लगाना है। शंकराचार्य अद्वैत, वल्लभाचार्य शुद्ध अद्वैत, चैतन्य विशिष्ट और चार्वाक लोकायत। इसका आंसर तीन नंबर है, चैतन्य विशिष्ट अद्वैत, यही गलत है। अगला है, महाराष्ट्र का महानतम भक्ति कवि कौन था? रामदास, तुकाराम, नामदेव या एक नाथ? तो ध्यान रखें महाराष्ट्र का महानतम जो है भक्ति कवि तुकाराम थे।
अपना अगला क्वेश्चन है, मेवाड़ के राजघराने से संबंधित प्रसिद्ध भक्ति संत कौन थी? चैतन्य, आंडाल, मीराबाई या रमाबाई? तो आपको पता होना चाहिए कि मेवाड़ राजघराने से जो संबंधित भक्ति संत थी ये मीराबाई थी। नेक्स्ट है, श्रृंगेरी, बद्रीनाथ, द्वारका और पुरी में चार मठ स्थापित किए गए थे रामानुज द्वारा, अशोक के द्वारा, आदि शंकराचार्य के द्वारा या माधव विद्यारण्य द्वारा। ये क्वेश्चन कई दफा विभिन्न एग्जाम में पूछा गया। तो देखिए, सबसे पहले आपको ये भी ध्यान रखना है कि कहाँ कहाँ पर जो है मठ स्थापित किए गए थे। तो श्रृंगेरी, बद्रीनाथ, द्वारका, पुरी और ये स्थापित किया था आदि शंकराचार्य ने। नेक्स्ट है, भारत में चिश्ती आंदोलन को किसने स्थापित किया था? निजामुद्दीन औलिया, सलीम चिश्ती, शेख मोइनुद्दीन चिश्ती या हमीदुद्दीन नागौरी? तो ध्यान रखना है, भारत में चिश्ती आंदोलन की शुरुआत मोइनुद्दीन चिश्ती ने की थी। अगला है, अजमेर में किस सूफी संत या सूफी फकीर की दरगाह है? बाबा फरीद, कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी, मोइनुद्दीन चिश्ती या ख्वाजा बहाउद्दीन? तो ध्यान रखें, अजमेर में जो है मोइनुद्दीन चिश्ती की दरगाह है, जो कि हम लोगों ने पढ़ रखा है मिडाइवल में। दोस्तों ये 50 क्वेश्चन तक हम लोग करते हैं क्योंकि वीडियो फिर लंबा हो जाएगा। वैसे हमारा टारगेट था 100 क्वेश्चन करने का, लेकिन वीडियो लंबा हो जाएगा और फिर आप लोग जो है उसे पूरा नहीं करेंगे। लेकिन ये टेस्ट आपको पूरा करना है। अगर आप चाहते हैं कि 50 के आगे भी हम लोग इस तरह करें और लगभग कई सारे क्वेश्चन करें तो आप ज़रूर कमेंट करें, वीडियो को लाइक करें, अधिक से अधिक शेयर करें और आपको इस 50 नंबर में कितना मार्क्स आया ये भी ज़रूर कमेंट करें। धन्यवाद।